आज हम देखेंगे दशांश से संबंधित उदाहरण। दिए चित्र को देखकर पता कीजिए कि सिरिंज में दवाई की मात्रा कितनी है। जैसा कि हम देखते हैं, सिरिंज पर स्केल मिलीलीटर में अंकित की गई है, यानी कि यहाँ तक दवाई होने पर हम कहते हैं कि दवाई की मात्रा एक मिलीलीटर है। आप यह भी देख सकते हैं कि यहाँ प्रत्येक मिलीलीटर को 10 बराबर भागों में बांटा गया है। इस प्रकार मिलीलीटर का एक भाग होगा एक दशांश मिलीलीटर। चूँकि यहाँ दो पूर्ण है और पाँच दशांश है, इसलिए सिरिंज में दवाई की मात्रा होगी दो दशमलव पाँच मिलीलीटर। अगला उदाहरण, जयंत ने तीन और एक बटे दो रोटियाँ खाई हैं। आप इसे दशमलव में कैसे व्यक्त कर सकते हैं? जयंत ने तीन और एक बटे दो रोटियाँ खाई हैं। यहाँ तीन और एक बटे दो यह संख्या एक भिन्न यानी फ्रैक्शन है। तीन और एक बटे दो का दशमलव रूप हम निम्न प्रकार से भी प्राप्त कर सकते हैं। चूँकि तीन और एक बटे दो में तीन पूर्ण है और एक आधा है, इसलिए हम इसे तीन धन एक बटे दो भी लिख सकते हैं। यहाँ तीन पूर्ण भाग है और एक पूर्ण भाग का आधा भाग है। यहाँ हमें एक बटे दो को ऐसी भिन्न में परिवर्तित करना होगा जिसका हर दस, सौ, हजार जैसी संख्याएँ हों। इसके लिए हम इस पूर्ण भाग को दस बराबर भागों में विभाजित करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब यहाँ रोटी के दस में से पांच भाग है, इसलिए एक बटे दो की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है पांच बटे दस। तो बताइए, अब तीन इकाइयां और पांच दशांश दशमलव रूप में कैसे व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। तीन इकाइयां और पांच दशांश व्यक्त किया जाएगा तीन दशमलव पांच से। एक बटे दो की तुल्य भिन्न पता करने का एक और तरीका भी है। इसके लिए हम एक बटे दो के अंश एक और हर दो को पांच से गुना करेंगे। इससे हमें एक बटे दो की तुल्य भिन्न प्राप्त होगी पांच बटे दस। इसे हम दशमलव रूप में लिखते हैं शून्य दशमलव पांच से। इसी के साथ तीन और एक बटे दो को तीन धन शून्य दशमलव पांच से व्यक्त कर सकते हैं, यानी कि तीन दशमलव पांच से। तो दशमलव में हम यह कह सकते हैं कि जयंत ने तीन दशमलव पांच रोटियां खाई हैं। आज हमने देखे दशांश से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे करेंगे।